टाकुली और टॉक्स की एक और नहीं वीडियो में दोस्तों आप सभी लोग और फिर से स्वागत है तो दोस्तों अभी आपके सामने हैं बॉलेरो मैक्स पिकप जो इनकी जो नई हैवी डूटी वाली सीरीज जो लॉंच हुई है उसका आप ये 1.3 टन पे लोड कैपिसिटी वाला जो है वेडियन देख रहे हैं तो डीटेल में जरा जानते हैं पिकप लैंथ विर्थ में कितना बड़ा आपको जो है नॉर्मल इनक से लेना हो इसमें ले सकता है इसमें क्या है पर्मिट जो इसका ग्रॉस वीकल वेट वो तीन ह्यार केशी से उपर नहीं जाएगा तो पर्मिट की जरुवत इसमें नहीं पड़ेगी वहीं अगर आप 1.7 टन मतलब सत्रक उंटल या 2 टन मतलब 2 टन पासिंग वाला भी इसमे ले जाता है तो एक तो यह चीज और यहां पर जो 1.3 जो है हेवी ड्यूटी अला वेरिंट इसकी एक्शोरूम जो लेती है 9,47,000 रुप एक्शोरूम और जाते आते लगभग जो है यह आपका 10,20,25,000 रुपय का देखने को मिल जाएगा लेकिन उत्रकंड से हैं तो नीच से 55,000 रुपय एक्शोरूम पर महेंगा देखने को मिलेगा उसकी एक्शोरूम जो रहती है वो लगभग 7,95,000 रुपय रहेगी तो उसके कंपेरजन में यह थोड़ा बड़ा भी है कितना बड़ा है सबसे पहले 1800 mm की पूरी चोड़ा ही मिल जाएगी आपको विर्थ काफी अच्छी कासी आपको इसमें मिलेगी ओवराल जो इसकी लेंद्ध है वो आपको 5060 mm की पूरी लेंद्ध इसमें मिल जाती है वील बेस के अगर मैं बात करता हूं तो वील बेस जो इसका रहता है 3290 mm के असपास रहेगा तो अच्छा कासा डाइमेंशन में काफी बड़ा भी इससे पूरा पीक उप जैसे आप फ्रेंट में आते हैं तो फ्रेंट में आप देखींगे तो बॉलेर को वाला लूक आपको देखने को मिलता है यहां से ग्रिल आगर आप देखेंगे इस तरीके से डूल टॉन कलर में आपको ग्रिल देखने को मिल जाती है महिंद्रा का लोगो यहां पर देखने को मिलता है क्रोम में जो कि बहुत ही अच्छा लगारा चमकता हुआ और बाकी यहां इसमें भी मैटल में ही देखने को मिलेंगा टोइंग हुक यहां पर आपको मिल जाते है रेफ्लेक्टर टेप का यूज प्रॉपर किया गया क्योंकि कॉमेंट से वीकल रहता है तो बनता ही बनता है फॉग लेंट जादा ही जरूरी है अगर आप चाते है इतना अचुछ नहीं हारा तो ऐसा कुछ है फ्रेंड का अभी इनग्र सेक्षिन की और चलेंगे यहां पर जैसे ही साइड प्रोफाल की और आते हैं तो साईड में देखो यहां पर अगर आप 17 कुंटल या वी 13 कुंटल में लेंगे तो यहां पर आपको 15 इंच के टायर प्रोफाइल मिलती है 16 इंच की वो 20 कुंटल में आपको मिलेगी तो यहां पर आपको 15 इंच के टायर प्रोफाइल मिलती है साइड बॉल कासी चौड़ी यहां पर दे रखी है साधी साथ जो है यहां पर आपका जो है स्ट्रिलिम मिलेगा ब्लैक अलर का फ्रेंट में डिस्क अपोलो के टायर दिये गए हैं बुलैरो मैक्स बिगप की यहां पर बैजिंग मिल जाती यह मैक्स आपका क्रोम में काफी अच्छा कासा कलरफुल वाला लिखा हुआ बड़ा अच्छा लगता है साइड फेंडर पर इंडिकेटर है साइड ट्रिन इंडिकेटर वाला बाकि हिंज ऐसे विजिबल रहती रहते से तो बड़ा साइड जिनका अच्छा कासा देखने को मिलेगा मैट कलर में रहते हाथ से एड्जल हाथ से फोल्ड करना है और की जो है आपको ड्राइवर्ट साइड से भी आप बन कर सकते हैं यहां पर भी आपको लॉक सिस्टम दे दिया गया है हेवी ड्यूटी की स्टेक की बात करता हूं तो डाले का साइज वह आपको काफी अच्छा कासा मिलेगा 2765 mm की पूरी जो इसकी लैंत है मतलब लगबग जो नौ फीट का यहां पर डाला रहता है अच्छा कासा जो है लैंत है जैसे अकर आप चोड़ाई की बात करेंगे जैसे की एक्थारोस देखने क मिलेगा तो लगबग इतना और करवाने लगबग 30-35,000 रुपे का खर्चा और है तो पूरा अच्छा खासा जो है हाई डैक यह बन जाएगा बाकी यहां से अगर आप खोलना चाहें इससे खोल सकते हैं साइट से खोलना चाहें अराम से इससे खोल लेंगे अब यहां पर इसका साइज तो पता लग्या हुगा इसमें आपके जो होक्स भी दिये गए हैं यहां से आप बादना भी चाहें बाद सकते हैं लेकिन सस्पेंशन में दिखाना बोल गया तो फ्रेंट में जो कमानी पट्टे हाँ पर दिये जाते हैं वो चेक करतें सबसे बहले तो यहां जो है आपके लगभग कमानी पट्टे हाँ पर देखने को मिल जाते हैं अब यहां पर तेरा सो कुंटल की पासिंग रहेगी तरीके से चैसिस दिया गया है ओबर लोडिंग करना चाहिए लगभग तक आप अराम से तीस कुंटल तक आप इसमें कर सकते हैं और यहां पर भी आपको फ्रेंट वाले उसमें भी आपको देखने को मिली जाएगा और रियर में जो कमानी पट्टे हैं वो जस्ट नीचे के काफी जो है मोटे हां पर रहते हैं लगब जो है आठ से नौ यहां पर कम पिंचे साथ नौ लगबग आठ से नौ है रियर वील ट्राइव रहती रहती है पिकप तो यहां पर आपको मिलेगी अच्छे ऐसी भी अच्छी गासी देखने को मिल रही है और इसका अगर मैं गेज की भी बात करूं लोड बोड़ी का गेज यह भी काफी अच्छा गासा ह पिंचे साथ जो है देखने को मिल रहा है तो ऐसा गुछ रहता है साइट से चोड़ाई एच्छी कासी है लेंथ भी काफी अच्छी कासी जो है आपको इसमें देखने को मिल जा रही है और लगबग अगर सिटी सीरीज से कंपेर करेंगे जो मैक्स की बोलेरो वाली आती है लगबग यह लैंथ में जो है 20-25 सेंटीमीटर वड़ा देखने को मिलेगा पीछे जैसी आएंगे तो पीछे इसमें रेफ्लेक्टर टेप यूज की रही है और पीछे जो है यहां पर LED टेल लेंस वह वाले में वी एक्स वाले वेरिंड बाहेंगे वी एक्स सेरीज लगब 60 लीटर, 6 लीटर की डीजल टैंक की कैपसिटी यहां पर मिलती है तो सिर्फ डीजल ही भरवाना है यूरिया भरवाना की कोई टैंसर ही नहीं है और बाकी अब चलते हैं इंटियर सेक्शन की और यहां पर कुछ ऐसे सरीज भी लगवाई गई है जैसे कि आपर देखिए डो इसमें लगाया गया और क्या क्या लगाया है यह बहुत को बता हुआ अब बढोगा यह आपको अपको आपको आपको करने आपको एस तरीगे से आपको यहां पर कर सकते हैं इस बार यह हैंडिल सी थोड़ी सी क्वालिटी आपको अच्छी इंप्रूब्ट डेखने को मिल यहां पर आपको यहां पर मिलेगा है मिलेगा अब जड़ा इंजिन की बात करते हैं फिर जड़ा सीटों की बात करेंगे तो सबसे पहले एंजिन वही एंटु डियाई 2.5 लिटर का जो है डीजल फोर सिरिंटर वाला इंजिन मिलता है जो की पावर जो इसमें 80 होस पावर 220 न चुलिक्षन नहीं मिलेगी एक बार जस्ट इसको जो है मैं स्टार्ट करके दिखाता हूं एक वाशर ने दो वाइपर आपको जो है फ्रेंट में देखने को मिल जाते हैं और स्टार्ट करते हैं इसे जड़ा फटा फट से सबसे बहले गाड़ी अभी न्यूटल में है और यहां से तो सण सुने इसके ऐसी कुछ जो है इसकी आपको साउंड सुनने को मिलेगी अभी फ्रेंट का जो है वो उठाके आपको सी सुनाता हूं तो ऐसी कुछ जो है साउंड इस इंजन की रहती है असी होस पावर जो है ये 220 एनन टॉर्क के साथ में जो है प्रिड्यूस करेगा बाकी देखो अगर ओवर लोडिंग करते हैं तो माईलेज फोड़ा सा ड्रॉप हो सकता है तेरा सो कुजी के आसपास जो है यहां पर जो माईलेज लगबग आपको जो है 14-15 का ओन हाईवे पर मिल जाना चाहिए है एड़ लाइट की बीम गोई नॉर्मल ही यहां से एड़र्स होगी यहां पर दिया गया है और साथ जो सीटे हैं इसमें सीट कवर लगाए गये हैं यह यहां से अगर आप यह देखते है जैसे कि हैंडवे का भी नीचे है तो यहां पर अराम से अराम करना चाहते हैं ना पांच-छेसो साथ सो क्लियूमिटर चलके तो अराम से कर सकता है ड्राइवर क्योंकि बीच में ज्यादा कुछ हम थोड़ा सा गया देखने को मिलना यहां को कुछ ऐसा देखने को मिलेगा एक बार और स्टार्ट करता हूं यहां पर मैं स्टेरिंग भी काफी स्मूध है हाइडॉलिक स्टेरिंग आपको यहां पर मिल जाता है वारंटी वही जो है इसमें तीन साल एक लाग किलोमेटर तक की मिलती जो भी पहले पूरा हो जाए और यह चीज देखिए यहां स्टेरिंग प्लेसमेंट वह पीशे कर रही है वालिम थोड़ा सा कम करता हूं तो यहां पर इस साइड पर एक स्टेर यहां लगाया गया है तो यह एडिशनल है यह चीज़े यहां पर इसमें नहीं आती यह स्क्रीन में लगवाई गई है क्षय यहां पर रहे दो लगवाई है यहां पर आपको तीन करति धाल कर रहे हैं यहां पर 10 यहां पर इस तरिके से देखने को मिल जाती है तो चार्ज मेंकर घर्जके हैंए कर सकते हैं पड़ता ही है आज कर आप जानती है सबके बास मुबाइल है तो इसके लिए भी हाँ पर सिस्टम है बाकी यह चीज यहां इसमें चावी लगा सकते हैं आप चावी इसमें बन रहा भी है तो कोई जरूरी डोकिमेंट हो वो आप सेपरेट सुरक्षित तरीके से इसमें रख सक तो पीछे आपको एक लैंप यहां पर मिल जाती है इस तरीके से और यह स्लाइड वाला यहां पर दिया गया है कुछ यहां पर ऐसा यह तहेगा तो यह सारी फीचर जिसमें रहते हैं 1.3 वाले जो है यहां पर टन कैपिसिटी वाले जो हैं आपर हैवी डूटी बुलरो मैक मैक सी चीज़े यहां पर जो एक यह जढ़ी है और यहां पर दो स्पीकर लगे है और शीट कवर लगे है यह चीज़े इसमें लगी आपको मिलेंगी तो यह था दोस्तू Bolero Max Pickup Heavy Duty Series जो उसकी आपने देखी एक शोरों वोई 9,47,000 रुपे अराम से 60-60,000 से नीचे-नीचे का आप आराम से मिल जाएगा कभी कभार आउफर भी चलते हैं तो 10,000,000 से भी नीचे को ये दिखने को मिल सकता है लेकिन exact price जनने के लिए महिंदरा के कोई से भी जो है आप डीलर से पर जाके कॉमेर्शल वाले पर वो जो है आप पता कर सकते हैं तो यही थी आज की वीडियो एक तरीके से बुल्लैरो Max Pickup के बारे में तो मिलते हैं एक और आशी नहीं वीडियो के साथ हमें